So hey what is up guys, तो कैसे हैं आप लोग। सो गाइस, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जो Rajasthan University के BSc BEd part 2 के जो INORGANIC CHEMISTRY का फुल रिवीजन के बारे में, यानी कि INORGANIC CHEMISTRY की जो पूरी यूनिट है जो आपने कर लिया है, आपने एक एक नहीं दो दो यूनिट कर लिए अपने हिसाब से, तो उनके टॉपिक के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ठीक है, मैं सभी यूनिट की टॉपिक के बारे में बताऊंगा जो मोस्ट है एग्जाम की दृष्टि से आपके लिए। तो आपने यदि कोई सी भी यूनिट के हो, आप अपनी यूनिट के हिसाब से टॉपिक मैच कर सकते हो। ठीक है, ये टॉपिक आप मिलान कर लेना। और साथ में एक चीज़ और बता देता हूँ मैं, ये टॉपिक है तो इनके जो फुल कंपैरिजन, फुल वर्णन है ये इन टॉपिक का, मतलब ये टॉपिक का हल है, टॉपिक की परिभाषा वगैरह, डेफिनेशन वगैरह जो भी है, तो उनके नोट्स के इंतजाम भी मैंने कर दिए। तो इसी के साथ मैं टेलीग्राम चैनल पर भी डाल दूंगा जैसे ही वीडियो ख़त्म होती है तो, तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो मैं वहाँ जाके आप चेकआउट कर लेना। ठीक है, और एक गारंटी मैं ये दे सकता हूँ, अगर आपने ये जो मैं टॉपिक बता रहा हूँ, अगर आप ये टॉपिक कर लेते हो, बहुत ईजी टॉपिक है, तो आपकी INORGANIC CHEMISTRY पूरी ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, एक ही वीडियो में, तो आप टेंशन मुक्त हो सकते हो। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो first of all INORGANIC CHEMISTRY की यूनिट फर्स्ट आती है। यूनिट फर्स्ट आपने मेरे हिसाब से लगभग लगभग सभी ने कंप्लीट कर लिया। तो इसमें आप देख सकते हो यहाँ पर स्क्रीन पर पहला है संक्रमण तत्व। ठीक है, यूनिट फर्स्ट में जो पहला टॉपिक होता है ट्रांजिस्टर एलिमेंट क्या होते हैं, परिभाषा डेफिनेशन वगैरह ये पूछेंगे तो ये आप बता देना है। तो इसके बारे में मैंने बता दिया, नोट्स में आप देख लेना। ठीक है, उसके बाद में सेकंड टॉपिक आता है ऑक्सीकरण अवस्था यानी ऑक्सीडेशन स्टेट, तो ये क्या है, परिभाषा वगैरह, तो ये बता दिया। ठीक है, थर्ड मोस्ट टॉपिक है चुंबकीय गुण, चुंबकीय मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज, तीन तरीके के वो होते हैं, तो वो आप देख लेना। उसके बाद में उत्प्रेरकीय गुण यूनिट फर्स्ट में। ठीक है, तो ये यूनिट फर्स्ट ये चार टॉपिक के साथ समाप्त हो जाती है। यदि आपने अभी तक यूनिट फर्स्ट किया तो ये चार टॉपिक कर लेना, आपके आराम से कवर हो जाएगी। उसके बाद में यूनिट सेकंड में बता देता हूँ मैं, आपने की हो या ना की हो, पर लेकिन आप पढ़ लेते हो तो आप आराम से कर सकते हो। ठीक है, तो ये देख सकते हो, पहले पहला है किलेट वलय यानी कि किलेट रिंग। ठीक है, तो इसके बारे में बताना। उसके बाद में लिगेंड, लिगेंड कितने प्रकार के होते हैं, लिगेंड परिभाषा बतानी है। उसके बाद में आंतरिक एवं बाह्य कक्षक संकुल। ठीक है, तो इनकी सिर्फ डेफिनेशन पूछेगा तो वो आप बता देना। उसके बाद में आइसोमेरिज्म यानी समावेता। ठीक है, ये, और उसके बाद में जो तो टॉपिक आते हैं, एक तो नाम से यौगिक बनाना और एक यौगिक से नाम, यानी compound by name, name by compound. तो ये टॉपिक भी बहुत ईजी है, वो आप देख लेना, मैंने नोट्स में बता दिए हैं। ठीक है, उसके बाद में यूनिट फाइव आता है वर्नर सिद्धांत, वर्नर प्रिंसिपल, तो ये आपने मेरे हिसाब से कर लिया होगा, तो आप देख लेना एक बार। मैं तो ये इसलिए बना रहा हूँ कि आपने अभी तक किसी भी यूनिट की हो पर मोस्ट टॉपिक इसमें आपको मिल जाएंगे। उसके बाद में यूनिट फाइव, यूनिट फाइव के बारे में मैं बता देता हूँ आपको। इसमें जो पहला क्वेश्चन होता है, इसमें दो ही क्वेश्चन है यूनिट फाइव में। ठीक है, एक तो ब्रांस्टेड लॉरी सिद्धांत जो मोस्ट मोस्ट है वो बता रहा हूँ मैं उस, और उसके बाद में लुईस अवधारणा, ये दोनों कर लेते हो तो दोनों में से आपका एक ना एक तो आएगा, मतलब यूनिट फाइव अगर ये मैंने बताया ये कंप्लीट कर लेते हो तो आपकी INORGANIC CHEMISTRY पूरी ख़त्म हो जाती है। तो आप अच्छे नंबर ला सकते हो INORGANIC CHEMISTRY में, जो BSc BEd part 2 है। और किसी अदर क्लास वाले बच्चे हैं तो वो भी अपना कमेंट कर देना, तो मैं उनके लिए भी वीडियो बना दूंगा। ठीक है, और अदर केमिस्ट्री की वीडियो भी हम बताएंगे आपको।
चैनल पर बने रहना और वीडियो जानकारी भरी लगी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपने किसी एक फ्रेंड के साथ शेयर कर देना। मिलते हैं एक और न्यू वीडियो में, धन्यवाद।